ये है जी हमारे पास Down Cell की ओरिजिनल पिक्चर और बुक पे इतना क्लियर नहीं है।
अस्सलाम वालेकुम students, today we discuss about the down cell. What is down cell or what is the use of down cell? Down cell is used for the commercial preparation of sodium metal. Basically down cell में हम जो है sodium metal को प्रिपेयर करते हैं। यहाँ पे जो प्रिपरेशन का मतलब है उसका मतलब है जी एक्सट्रैक्शन, ठीक है, यानी कि एक्सट्रैक्शन मींस कि हम जो है sodium का sodium metal का जो कंपाउंड होगा या किसी भी कंपाउंड में से जिस कंपाउंड में sodium प्रेजेंट होगी उस कंपाउंड में से sodium को एक्सट्रैक्ट कर लिया जाएगा और उसको बेसिकली हम क्या कह देते हैं, commercial preparation of sodium metal. इस Down Cell के अंदर बेसिकली हम sodium क्लोराइड यूज़ करेंगे और sodium क्लोराइड में बेसिकली हम sodium जो है sodium को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक हो गया। और इसके लिए जो प्रोसेस यूज़ किया जाता है वो है elctrolysis. Electrolysis जो है वो आप लोग पहले भी नाइन टेन में पढ़ के आ चुके हैं, ठीक है, फर्स्ट ईयर में भी आपने elctrolysis का कॉन्सेप्ट लिया हुआ है। यहाँ पे मैं एक दफ़ा जो है ब्रीफली बता दूँ कि जब भी elctrolysis का वर्ड आए ना तो इसका मतलब है हमारे पास तीन चीज़ें तो मस्ट होंगी, एक एनोड, कैथोड और इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइट जो है एक कंपाउंड का सोल्यूशन होता है जिसके अंदर डिफरेंट जो है वो आयंस होते हैं। वो आयंस जो हैं वो एनोड की नेचर के भी हो सकते हैं, कैथोड की नेचर के भी हो सकते हैं और इससे डिफरेंट भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि इन जो है इलेक्ट्रोड्स की जो है नेचर के हों, ठीक है। अब होता क्या है मोस्ट ऑफ द केसेस में कि जो इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोलाइट के आयंस हैं वो आयंस उन आयंस पे कुछ आयंस पे पॉजिटिव चार्ज होगा, कुछ पे नेगेटिव। तो पॉजिटिव वाले अट्रैक्ट करेंगे कैथोड पे, कैथोड पे नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। और जो नेगेटिव आयंस होंगे, जो पॉजिटिव होंगे, ठीक है, पॉजिटिव आयंस कहाँ पे जाएंगे जी, कैथोड पे, और जो नेगेटिव आयंस होंगे, ठीक है, वो मूव करेंगे कहाँ पे, एनोड पे, क्योंकि एनोड पे जो है पॉजिटिव चार्ज होता है और वहाँ पे जाके जो है ये डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि सम ऑफ द केसेस में जो एनोड है जिस मटेरियल का भी लेंगे वो क्या करता है कि अपने इलेक्ट्रॉन जो है वो दे देता है और देने के बाद जो है इस आयंस में चला जाता है, ठीक है। और ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो शिफ्ट करके या मूव करके इस सर्किट के थ्रू इस इलेक्ट्रोड पे आ जाते हैं, ठीक है। यानी कि एक ने इलेक्ट्रॉन दे दिए, दूसरे ने एक्सेप्ट कर लिए और यहाँ पे जो है यानी कि दूसरा इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रोड है वो उसको एक्सेप्ट कर लेता कर लेता है, ठीक है। बेसिकली ये हमारे पास जो है elctrolysis का प्रोसेस, ये बहुत ही ब्रीफ और सिंपल सा प्रोसेस है, ठीक है। लेकिन इसकी जो है ये पूरा एक डिटेल्ड टॉपिक है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, ठीक है। फ़िलहाल आपको यही समझने के लिए जो तीन टर्म्स थी वो एनोड, कैथोड और इलेक्ट्रोलाइट था। इसी जो है प्रोसेस को समझते हुए हम जो है Down Cell को समझेंगे, ठीक है। अच्छा जी, Down Cell में जो है हम यूज़ करते हैं Na C L fused sodium chloride, ठीक है, यानी कि फ्यूज्ड फॉर्म में जी sodium क्लोराइड को यूज़ किया जाता है। अब फ्यूज्ड फॉर्म में सबसे पहले बता दूं कि फ्यूज्ड फॉर्म में क्यों यूज़ किया जाता है। फ्यूज्ड फॉर्म होती है उसकी लिक्विड फॉर्म, उसकी मोल्टन फॉर्म, ठीक है। फ्यूज्ड फॉर्म में इसलिए यूज़ किया जाता है कि Na C L जो है वो सॉलिड फॉर्म के अंदर आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन्स की मोबिलिटी नहीं हो सकती, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे हमने इलेक्ट्रो के elctrolysis के प्रोसेस में होता क्या है, आयंस की मूवमेंट होती है, आयंस की ट्रांसफरेंस होती है, ठीक है। तो उसके लिए सॉलिड फॉर्म में तो वो नॉन कंडक्टर होता है, तो हम बेसिकली क्या करते हैं, sodium क्लोराइड को फ्यूज्ड फॉर्म में यूज़ करते हैं, यानी कि हमने sodium क्लोराइड को लिक्विड फॉर्म में चेंज करना है। तो लिक्विड में चेंज करने के लिए आपको पता है टेम्परेचर देना पड़ता है। तो टेम्परेचर देने के लिए हम क्या करते हैं जी, sodium क्लोराइड का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, इटसेल्फ जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो है जी 800 डिग्री सेल्सियस, यानी कि हमें इतना टेम्परेचर देना पड़ेगा जिससे जो है हमारे पास sodium क्लोराइड जो है किस में चेंज हो जाएगी, फ्यूज sodium क्लोराइड के अंदर, ठीक है। अच्छा, ये तो होगी फ्यूज sodium क्लोराइड यूज़ किया जाता है। अब हम इसकी कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं कि Down Cell जो है बेसिकली हमारे पास है क्या, ठीक है, जिसमें हम sodium metal को प्रिपेयर करते हैं। एक बेसिकली हम ब्लॉक लेते हैं, ठीक है, ये ब्लॉक है हमारे पास, ये ब्लॉक जो है ग्रेफाइट का बनना होता है, ठीक है, और उसमें जो है सेंटर में कैथोड यूज़ किया जाता है, ठीक है, ये हमारे पास कैथोड है, कैथोड सॉरी एनोड यूज़ किया जाता है। एनोड की नेचर क्या होती है जी, ये कार्बन से मिलकर बना होता है, ठीक है। और उसके बाद जो है ये साइडों पे जो है सर्कुलर बार, ये यहाँ पे तो आपको इस तरह जो है नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये जो है ना वो एक सर्कुलर सर्कुलर बार्स की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इनको हम क्या कहते हैं जी, कैथोड। और कैथोड जो है वो किससे मिलकर बना होता है, आयरन का कैथोड होगा, और जो कार्बन है वो एनोड का एनोड से, एनोड जो है वो कार्बन मटेरियल से मिलकर बना हुआ होगा, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे ये जो चीज़ है ये बेसिकली हमारे पास क्या है जी, आयरन स्क्रीनिंग। आयरन स्क्रीनिंग क्या करती है, आयरन स्क्रीनिंग बेसिकली कैथोड को एनोड से सेपरेट करने के लिए यूज़ की जाती है, ठीक है। और दूसरा जो है ये बेसिकली हमारे पास एक डोम सा बना होता है, इसकी रीज़न यही है ताकि जो हमारे पास sodium metal है, ठीक है, ये अलग से हमारे हमें मिले और जो क्लोरीन गैस है वो अलग से जो है वो रिलीज़ हो, ठीक हो गया। अच्छा, अब ये तो होगी कंस्ट्रक्शन।
ब्लॉक है, ब्लॉक के अंदर कैथोड है, एनोड है और साथ में कैथोड है। कैथोड के साथ आयरन स्क्रीनिंग है और ये जो ब्लू में मैंने शो किया हुआ है ये बेसिकली जो है ये इनलेट है sodium क्लोराइड, और sodium क्लोराइड का जो हमने हम जो है सॉलिड फॉर्म में ऐड करेंगे और यहाँ पे जो है बेसिकली यहाँ पे नीचे ना जी टेम्परेचर देने का सेटअप होता है, ठीक है, जिससे इसका जो है इस सिस्टम का टेम्परेचर बढ़ जाता है, यानी कि हमें 800 डिग्री सेल्सियस तक जो है उसको प्रोवाइड करनी पड़ती है हीट, जिससे sodium क्लोराइड चेंज हो जाता है किसके अंदर, फ्यूज़ लिक्विड के अंदर। लेकिन कहते हैं कि ये जो है बॉइलिंग पॉइंट, ये बॉइलिंग पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट है, 800 डिग्री सेल्सियस sodium क्लोराइड का बहुत ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट है। और अगर हम हमारे पास इतना टेम्परेचर हो और साथ में हम elctrolysis भी करें तो उसके केस में एक नुकसान होता है, ठीक है। वो क्या होता है कि हमारे पास जो sodium metal है ना प्रोड्यूस तो हो जाएगी, लेकिन जो sodium metal है वो एवेपोरेट होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो इन शॉर्ट इसके लिए टर्म आपकी बुक पे लिखा हुआ है कि ये मेटेलिक फॉग प्रोड्यूस हो जाएगी, ठीक है। फॉग का पता ना आपको, ठीक है, जो फॉग सर्दियों में भी आप देखते हैं मोस्टली, उसी से रिजेंबल, उसी से मिलती जुलती जो है ना उसे नाम रख दिया मेटेलिक फॉग, यानी कि जब metal जो है एवेपोरेट होगी तो उसको हम क्या कहेंगे, मेटेलिक फॉग। तो जो है उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए हमें इसका बॉइलिंग पॉइंट या इसका टेम्परेचर कम करना पड़ेगा। तो इसके टेम्परेचर को कम करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, हम जो है इसके अंदर ऐड कर देते हैं सी ए सी एल टू, ठीक है। C A C L two add करने से क्या होगा कि इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो रिड्यूस होके वो कितना हो जाएगा, 600 डिग्री सेल्सियस तक हो जाएगा, ठीक है। या अगर बिल्कुल एक्यूरेट देखें तो 586 या ऑलमोस्ट 600 टेम्परेचर हो जाएगा इसका, ठीक है। अब ये टेम्परेचर कम जो है होने की रीज़न क्या है, क्योंकि कैल्शियम क्लोराइड का जो इटसेल्फ बॉइलिंग पॉइंट होता है ना, आ, ये इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है sodium क्लोराइड से। रीज़न क्या है, जब भी किसी का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा तो उसकी रीज़न मैंने आपको पहले बताई हुई है, उसके अंदरमियान पाई जाने वाली इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होती हैं वो ज़रा वीक होती हैं, ठीक है, as compare to sodium chloride, ठीक। तो इसके ऐड करने से इसका जो, जो टेम्परेचर होगा, बॉइलिंग पॉइंट होगा, वो कम हो जाएगा। बेसिकली जो हम कैल्शियम क्लोराइड यूज़ करते हैं वो है जी 60% जो है हम कैल्शियम क्लोराइड यूज़ करते हैं, और जो हमारे पास sodium क्लोराइड है ये हम 40% यूज़ करते हैं, यानी कि इनका मिक्सचर हम यूज़ करेंगे तो एज अ रिज़ल्ट तब जाके हमारे पास जो टेम्परेचर है वो 600 जो है डिग्री सेल्सियस होगा, यानी कि तब जाके उसका टेम्परेचर कंट्रोल होगा, ठीक है। अच्छा, ये तो एक जो है प्रॉब्लम मेटालिक फॉग वाली हमने उसका बॉइलिंग पॉइंट कम करके जो है वो रिजॉल्व कर ली है, ठीक है। फिर हम जो है नेक्स्ट देख लेते हैं कि नेक्स्ट प्रोसेस क्या है।
अच्छा, अब टेम्परेचर दे दिया, ठीक है। अब इस तरह का हमने सेटअप लेना है जो इतना टेम्परेचर बियर भी कर सके, ठीक है। हमने इसीलिए जो है ग्रेफाइट का ब्लॉक लिया है ताकि वो इतने टेम्परेचर को बियर भी कर सके, ठीक है। ये फ्यूज, ये ब्लू में जो है ये फ्यूज सोडियम क्लोराइड है, यहाँ से ऐड किया, ऐड करने के बाद जो है ये फ्यूज्ड फॉर्म में चेंज हो जाएगा। होगा क्या कि जो हमारे पास सोडियम क्लोराइड है उसके, चूँकि हमने सोडियम क्लोराइड के साथ कैल्शियम क्लोराइड भी ऐड किया है, तो अब देखें सोल्यूशन के अंदर जो आयंस होंगे वो सोडियम के भी होंगे, ठीक है, Na C L, ठीक है, सोडियम क्लोराइड के भी होंगे और कैल्शियम क्लोराइड के भी आयंस होंगे, कैल्शियम क्लोराइड भी होगा और सोडियम क्लोराइड, दोनों के आयंस मौजूद होंगे, ठीक है। तो अब पॉसिबिलिटी तो हो सकती है कि जो सोडियम है जिसके ऊपर प्लस चार्ज है वो कैथोड के पास जाए या कैल्शियम कैथोड के पास जाए, दोनों के पास इक्वल चांसेस हैं कि ये कैथोड पे जाएं, क्योंकि कैथोड पे चार्ज होता है नेगेटिव, ठीक है। तो पॉजिटिव वाले नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट करेंगे, अगर नेगेटिव वाले पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन एक बात आपने याद रखनी है कि वो ये बेसिकली ये कौन डिसाइड करता है कि कौन कैथोड पे जाएगा कौन एनोड पे जाएगा, ये बेसिकली हम उसके स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से जो है डिसाइड करते हैं। जो कैल्शियम है ये बेसिकली हमारे पास इसकी जो, जिसको हम कह सकते हैं रिड्यूसिंग जो पावर होती है कैल्शियम के केस में, रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ वो कैल्शियम के केस में ज़्यादा होती है, ठीक है। आ, सोडियम की जो रिड्यूसिंग, सॉरी सोडियम की जो रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा है कैल्शियम से, ठीक है। तो अब रिडक्शन और ऑक्सीडेशन क्या है वो हम देख लेते हैं जी। रिडक्शन होती है हमारे पास, रिडक्शन का मतलब होता है जहाँ पे भी रिडक्शन का वर्ड है it's mean addition of electron, ठीक है। और ऑक्सीडेशन का वर्ड क्या होगा, ऑब्वियसली वो उसके ऑपोजिट होगा, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। रिडक्शन में एडिशन होगी इलेक्ट्रॉन की और ऑक्सीडेशन में क्या होगा, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन होगी, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि सोडियम की जो है वो रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो क्लोरीन से ज़्यादा होता है, तो एज अ रिज़ल्ट होगा क्या हमारे पास, अ, अब देखो ये है जो आयन, ठीक है, हमें किस फॉर्म में चाहिए sodium, sodium metal की फॉर्म में चाहिए, ठीक है। तो आप खुद सोचें कि इसने बेसिकली अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है, तब जो ये जाके किस में चेंज हो गया Na प्लस वन में। तो अगर हम इसको, इसका जो इलेक्ट्रॉन इसने दिया है उसको वापस दे दें तो एज अ रिजल्ट होगा क्या हमारे पास, एज अ रिजल्ट जो है हमारे पास क्या प्रोड्यूस हो जाएगी, Na sodium metal. तो रिडक्शन होती क्या है, रिडक्शन होती है एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो सोडियम जो है ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगी, ठीक है, यानी कि सोडियम की क्या होगी, रिडक्शन। अब रिडक्शन कहाँ पे होती है, रिडक्शन होती है कैथोड पे। ये आपने कैसे याद रखनी है वो देख लेते हैं। ये देखें एक मिनट, अच्छा जी, अब मैं रिएक्शन लिखने लगी हूँ जी। कैथोड पे ये रिएक्शन होगा, ठीक है। sodium ने क्या किया, ये sodium आयन है, ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और किस में चेंज हो जाएगा जी, sodium metal के अंदर, ठीक है। अब हाँ, क्योंकि जो र-, इसके याद कैसे रहेगा कि कैथोड पे रिडक्शन होती है या एनोड पे रिडक्शन होती है, आपने याद रखना है इसके लिए एक, अ, जो है रेड कैट, रेड कैट, ये एक वर्ड आपने याद रखना है, ठीक है। रेड कैट यानी कैथोड पे क्या होगी, रिडक्शन, ठीक है। रिडक्शन का क्या मतलब होता है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये तो हो गया कैथोड पे रिएक्शन। उसके बाद हम देख लेते हैं जी एनोड पे क्या रिएक्शन होगा। एनोड, एनोड पे जी हमारे पास क्या है जी, एनोड के ऊपर प्लस चार्ज होता है, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज है। इसका मतलब है हमारे पास कौन से आयंस आएंगे, क्लोराइड आयंस। क्लोराइड आयंस जो हैं ये क्या करेंगे, एनोड पे होती है, कैथोड पे होगी रिडक्शन, तो एनोड पे क्या होगी, ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो इसके लिए आपने जो याद रखना है एन ऑक्स, ठीक है, एन ऑक्स, एनोड पे क्या होगी, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन क्या होती है जी, अ, ये इसका रिवर्स होती है, यानी कि रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब क्लोराइड ने क्या किया, वो यहाँ पे नेगेटिव साइन ये शो कर रहा है कि इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया हुआ है, तो अब क्लोराइड क्या करेगा, दो क्लोराइड आयंस जो हैं वो अपना इलेक्ट्रॉन रिमूव करेंगे और क्लोरीन गैस में चेंज हो जाएंगे। ये जो टू इलेक्ट्रॉन्स है ये शो कर रहे हैं, एक क्लोराइड एक इलेक्ट्रॉन, दूसरा क्लोराइड दो इलेक्ट्रॉन देंगे और एज अ रिजल्ट हमारे पास क्या प्रोड्यूस होगी, क्लोरीन गैस, ठीक है। तो इसके केस में होगा क्या हमारे पास, ठीक है, जब हम इसका ओवरऑल रिएक्शन देखते हैं कैथोड का और एनोड का, तो इस केस में हमारे पास क्या होगा, Na positive, two Na positive, two C L negative makes हमारे पास क्या बनता है जी, sodium साथ में बनेगी और साथ में क्लोरीन गैस। अब ये देखें, अ, ये जो sodium आयंस हैं ये इलेक्ट्रॉन को ले लेते हैं। वो इलेक्ट्रॉन कहाँ से आते हैं, वो क्लोरीन से आते हैं। क्लोरीन से वो दो इलेक्-, क्लोरीन वो दो इलेक्ट्रॉन लेगा, देगा और क्लोरीन, अ, sodium वो इलेक्ट्रॉन ले लेगी और जो है लेके sodium metal में और क्लोरीन, क्लोराइड आयंस जो हैं किसमें, क्लोरीन गैस में चेंज हो जाएंगे। और इसके लिए जो इनलेट है वो यहाँ पे जो क्लोरीन गैस है वो सेपरेट हो जाएगी और जो हमारे पास sodium है वो यहाँ से अलग से इनलेट से निकल जाएगी, ठीक है। अच्छा, तो ये प्रोसेस था जिसमें हम जो है इजीली अपना sodium metal को अलग कर सकते हैं। एक बात याद रखना कि चूँकि, अ, सॉल्यूशन के अंदर ही, या आयंस के, अ, सॉल्यूशन के अंदर जो है वो कोल-, कैल्शियम क्लोराइड आयंस भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो थोड़ी सी अमाउंट जो है वो कैल्शियम क्लोराइड की भी प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है। इतनी ज़्यादा तो नहीं, लेकिन बहुत माइन्यूट या स्मॉल अमाउंट जो है वो कैल्शियम क्लोराइड की प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है। आ, तो आ, अगर जो है अगर इसको हम एक और पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो Down Cell जो है हमने अगर हमें कैल्शियम चाहिए तो हम क्या करते हैं, हम sodium क्लोराइड की बजाय कैल्शियम का ही कैल, सिर्फ कैल्शियम क्लोराइड ले लेते हैं, क्योंकि कैल्शियम क्लोराइड का बॉइलिंग पॉइंट तो वैसे ही कम है। तो एज अ रिज़ल्ट क्या होता है कि हमारे हमारे पास जो है वो कैल्शियम हमें ऑब्टेन हो जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ किसके लिए पढ़ रहे हैं, sodium के लिए, ठीक। अब हम इसके जी एडवांटेजेस देख लेते हैं। तीन एडवांटेजेस हैं। वो फर्स्ट एडवांटेज तो जी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, वो है जी हमारे पास नॉट मेटेलिक फॉग प्रोड्यूस, यानी कि मेटेलिक फॉग जो है वो प्रोड्यूस नहीं होगी। दूसरी क्या है जी, नॉट मेटेलिक फॉग प्रोड्यूस्ड, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा है liquid sodium can easily be collected at 600 degree Celsius, यानी कि बेशक जो है sodium क्लोराइड का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, लेकिन हम 600 डिग्री सेल्सियस पे भी जो है हम ऑब्टेन कर लेते हैं अपनी sodium metal. और थर्ड है जी material of the cell is not attacked by the product formed, यानी कि इसके साथ जो प्रोडक्ट बनती है ड्यूरिंग द elctrolysis, electrolysis के दौरान जो हमारे पास कैल्शियम क्लोराइड बनेगा वो इसमें मसला जो है वो नहीं बनाता, हम इजीली जो है sodium को अलग कर लेते हैं। अच्छा, सपोज़ अगर कैल्शियम जो है हमारे पास बन भी गया, यानी कि कैल्शियम metal भी इसके साथ बन भी गई है, sodium भी बन गई है, ठीक है, तो होता यह है कि जो हमारे पास कैल्शियम है ना, इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। इसकी डेंसिटी ज़्यादा होने से क्या होगा, ये नीचे बैठ जाएगा और जो sodium है ये लाइट इन वेट होता है, तो इस वजह से ये ऊपर आ जाएगा। तो इजीली हम जो है sodium को किससे, कैल्शियम से अलग कर लेते हैं। यानी कि ये जो हमारे पास प्रोसेस है Down Cell वाला, sodium metal को जिसे प्रिपेयर किया जाता है, ये हमारे पास सेफ मेथड है, यानी कि इससे हमें तीनों फ़ायदे होते हैं, ना मेटेलिक फॉग प्रोड्यूस होती है ना, और लिक्विड sodium जो है हमें जो है कम बॉइलिंग पॉइंट यानी कि 600 डिग्री सेल्सियस पे ऑब्टेन भी हो जाता है। थर्ड पॉइंट ये है कि जो हमारा प्रोडक्ट बनता है ड्यूरिंग elctrolysis के दरमियान, वो भी हमें जो है वो क्या करता है, अटैक नहीं कर सकता, ठीक है।
ये तो था जी Down Cell. Down Cell जो है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। दो लॉन्ग क्वेश्चंस जो हैं वो इस चैप्टर में से मस्ट आते हैं। एक है जी हमारे पास यहाँ तो Down Cell आता है या डायफ्राम सेल, तो इसकी आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको याद करना है, ठीक है, और है भी इजी।